ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको जानकारी दूंगी कि अगर गर्भ में बेटा होता है तो कौन से बदलाव आपके शरीर में होते हैं, कौन से लक्षण दिखाई देते हैं और क्या-क्या चेंजेस आपके शरीर में होते हैं। दोस्तों, ये जो लक्षण मैं आपको बता रही हूँ, देखिए अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर बता रही हूँ और साथ ही देखिए बहुत सी गर्भवती महिलाओं में जिन्होंने बेबी बॉय को मतलब जन्म दिया है उनमें ये लक्षण पाए गए हैं, उसी के आधार पर आपको ये जानकारी दे रही हूँ। दोस्तों, कोई भी लक्षण देखिए हंड्रेड परसेंट नहीं होता है। आप कोई भी वीडियो देखते हैं तो केवल अपनी जिज्ञासा दूर करने के लिए ही देखें, किसी भी वीडियो को देखिए सीरियसली ना लें, क्योंकि यह समय आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आप अपने बच्चे का और अपनी डाइट का, अपनी सेहत का ध्यान रखें। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो और पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर अवश्य करेगा। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने Vrat Katha Astrologer चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहला लक्षण है दोस्तों, अगर तीसरे चौथे महीने के बाद आपकी टमी बाहर को दिखने लग गई है, काफ़ी ज़्यादा मतलब आप महसूस कर रहे हैं कि मेरा पेट दिख रहा है और जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है तो आपका टमी एरिया काफ़ी बढ़ रहा है, उसका जो झुकाव है नीचे की तरफ हो रहा है और मतलब काफ़ी बड़ा पेट है, वेट आपका ज़्यादा बढ़ गया है, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, घर में जब लड़कियां होती हैं तो उसके मुकाबले जब घर में लड़का होता है तो वेट मतलब आपका टमी काफ़ी बड़ा और बाहर की तरफ दिखाई देता है, उसका झुकाव नीचे की तरफ होता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपके हाथ पैर ठंडे रहते हैं तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है, क्योंकि मेरी दोनों प्रेगनेंसी के टाइम पे मेरे हाथ पैर काफ़ी ठंडे रहते थे। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपकी देखिए राइट की ब्रेस्ट में ज़्यादा आपको चेंजेस दिख रहे हैं, बदलाव दिख रहे हैं, भारीपन है या बड़ा होना या निप्पल का देखिए डार्क होना और जो डार्क वाली जो पट्टी होती है अगर वो ज़्यादा चौड़ी हो रही है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपकी प्रेगनेंसी के टाइम पर अगर आपके मोस्टली कमर में दर्द रहता है, नाभि के नीचे दर्द रहता है या चलते फिरते आपको खिंचाव, नसों में खिंचाव महसूस करते हैं, अपनी जांघों में दर्द रहता है, आपके सिर में दर्द रहता है, तो यह लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। कमर में दर्द होना, नाभि के नीचे दर्द होना, मतलब राइट लेग में ज़्यादातर दर्द होना, ये सभी लक्षण देखे बेबी बॉय के टाइम पे मेरे में भी दोनों टाइम पे ये लक्षण देखे गए थे और अधिकतर महिलाओं में ये लक्षण देखे गए हैं। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर बच्चे की मूवमेंट आपको लेट फील हुई है, यानी बच्चे ने मूवमेंट देर से शुरू करी है और बच्चे की जो मूवमेंट है राइट की तरफ है, राइट की तरफ आपको अगर भारीपन लगता है, अगर राइट की तरफ ही आपको ज़्यादातर उसकी हलचल महसूस होती है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। हमारे शास्त्रों में भी बताया गया है कि राइट की तरफ मतलब बेटा होता है और लेफ्ट की तरफ लड़की होती है।
अगला लक्षण है दोस्तों बालों का कम झड़ना। देखिए प्रेगनेंसी के दौरान थोड़े बहुत तो बाल सबके ही झड़ते हैं। अगर आपके बाल बहुत अधिक सुंदर हो गए हैं, बाल कम झड़ रहे हैं। देखिए अन्य जो प्रेगनेंसी जब लड़की होती है तो बाल बहुत अधिक झड़ते हैं, रूखे हो जाते हैं। ये मैंने दोनों प्रेगनेंसी के टाइम पे महसूस करा है कि मेरे बाल कम झड़ते थे और ज़्यादा और अधिक घने और लंबे हो गए थे। अगला लक्षण है दोस्तों नाभि लाइन। अगर आपके देखिए सातवें आठवें महीने में आप इसको देख सकते हैं कि अगर आपकी नाभि लाइन बिल्कुल सीधी है, चाहे हल्की है मतलब चाहे डार्क है, लेकिन वो लाइन अगर आपकी सीधी है तो यह लक्षण भी बेबी बॉय होने का माना जाता है। क्योंकि मेरी सास ने मतलब मतलब मेरी दादी सास से यही लक्षण देखकर मुझे बताया था कि मतलब मुझे बेटा होगा। तो दोस्तों ये काफ़ी सारे मैंने लक्षण आपको बताए हैं, इनसे आप अपनी जिज्ञासा को शांत कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।